हेलो फ्रेंड्स, आज के इस ब्लॉग में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ काथी की सब्जी। काथी एक himachal प्रदेश में पाई जाने वाली झाड़ी है, जिसमें कि फरवरी मार्च के महीने में फूल आते हैं पिंक कलर के। इन फूलों की सब्जी बनाई जाती है, जो कि सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तो आओ बनाते हैं काथी की सब्जी। मैंने काथी के फूलों को अच्छे से पाँच छः पानी में धो लिया है। इसके धोने के बाद मैंने कुकर में एक कुकर में काथी रख दी है और उसके बाद उसमें दो चम्मच सॉरी दो गिलास पानी के डाल दिए हैं। साथ में एक चम्मच नमक का और एक चम्मच हल्दी का भी डाल दिया है। अब एक सीटी आने तक इसको पकाना है। जब एक विसल आ जाए तो गैस बंद कर लेनी है और जब ठंडा हो जाए पूरी सब्जी, उसके बाद इसको अच्छे से पानी को इसे निचोड़ लेना है और उसके बाद इसमें तड़के की तैयारी करनी है। तड़के के लिए मैंने एक पैन में तीन बड़े चम्मच सरसों के तेल के ले लिए है। इसमें तेल थोड़ा ज़्यादा मात्रा में अगर यूज़ हो तो ज़्यादा जो है स्वाद बनती है। इसके साथ ही मैंने जीरा, खड़ा धनिया, तीन चार जो है लाल मिर्च इसमें डाल दी है। इसके साथ ही एक प्याज अच्छे से चॉप करके डाल दिया है। बस प्याज के बाद आधा चम्मच नमक नमक पहले भी डाला है तो मैंने आधा चम्मच ही डाला और आधा चम्मच देगी मिर्च और आधा चम्मच हल्दी का दोबारा से इसमें डाल दिया है। उसके बाद सारी जो है <clears throat> सब्जी जो मैंने निचोड़ कर रखी थी इसमें मिला दी है और अब इसको सीम आंच पर पाँच मिनट के लिए पकाना है। उसके बाद धनिया वगैरह से गार्निश करके जो है इसको रख लेना है। सब्जी तैयार है। मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताना और ये भी बताना कि आप इस सब्जी को किस तरह से बनाते हैं, क्योंकि himachal में हर क्षेत्र में ये सब्जी पाई जाती है। तो ज़रूर कमेंट करके बताना कि किस तरह से आप ये सब्जी बनाते हैं।